वहीं मंत्री ने थाना प्रभारी को फटकार लगाई है Katni में। जी हां, वित्त मंत्री जगदीश देवड़ा ने ये फटकार लगाई। युवाओं की शिकायत के बाद थाना प्रभारी को ये फटकार लगाई गई है। तो युवाओं ने शिकायत की जिसके बाद थाना प्रभारी को फटकार लगाई। अवैध शराब और गांजे की बिक्री का युवकों ने यहां आरोप लगाया था। 2 दिन के अंदर हालात सुधारने की नसीहत भी दी। तो 2 दिन के अंदर हालात सुधारने की नसीहत दी है। चूंकि यहाँ जो युवा थे उन्होंने आरोप लगाया कि अवैध बिक्री जो है वो की जा रही है, गांजे की बिक्री भी की जा रही है, जिसको लेकर परेशानी यहाँ पर होती है। युवाओं ने शिकायत की और उसके बाद मंत्री जी ने थाना प्रभारी को कड़ी फटकार लगाई। यश खरे जुड़ गए हैं ज्यादा जानकारी के साथ। यश, युवाओं की शिकायत के बाद यहां पर कार्रवाई अब की जाएगी, लेकिन ऐसे मसलों पर पहले क्यों नहीं रोक लगाई जाती है?
जी बिल्कुल अंजलि जी, अगर हम बात कर रहे हैं तो क्षेत्र में जब दौरे पर प्रभारी मंत्री और वित्त मंत्री जगदीश देवड़ा जी पहुंचे तो युवाओं का जो गुस्सा था वो मंत्री के सामने फूट गया। एक टीआई को लेकर क्षेत्र में जिस तरह से गांजा और अवैध पदार्थों का जो जखीरा पकड़ा जा रहा था शहर से लगा हुआ, उसके बाद युवाओं का यही आरोप था कि इस क्षेत्र में सबसे ज्यादा नशीले पदार्थों का उपयोग किया जा रहा है, जिस पर रोक लगानी चाहिए। युवाओं ने कई बार इसके पहले भी शिकायत की है लेकिन कार्रवाई नहीं हुई। लेकिन जैसे ही उन्हें सूचना मिली कि क्षेत्र में मंत्री जी पहुंचे हैं तो तुरंत वहां पहुंचकर उन्होंने शिकायत की। शिकायत मिलते ही मौके पर विधायक संदीप जायसवाल और कलेक्टर प्रियंक मिश्रा भी थे। तुरंत उन्होंने निर्देश भी दिए और टीआई को ये फटकार लगाते हुए ये भी कहा कि 2 दिन के अंदर मुझे इसकी रिपोर्ट चाहिए। तो वहीं युवाओं का जो वीडियो सामने आया उसमें ये भी मंत्री जी कहते नजर आ रहे हैं कि अगर 2 दिन के अंदर रिपोर्ट आने के बाद भी अगर कुछ भी कार्रवाई नहीं होती तो आप सीधे मुझसे बताएं, मैं आगे की कार्रवाई करवाऊंगा। तो कहीं ना कहीं जो युवा थे वो नाराज थे और मंत्री से मिलने के बाद अब उन्हें संतुष्टि ये हो गई है कि क्षेत्र में जो अवैध मादक पदार्थ है उस पर रोक लगेगी।
ठीक है, बहुत शुक्रिया यश आपका।